इस module में जिस हम जिस resource scheduling का discuss करेंगे वो एक नया concept है relatively वो है bargaining based resource scheduling bargaining मतलब जैसे हम कुछ चीज करीदने जाते हैं और हम उसमें भावताओ करते हैं हम negotiation करते हैं जो हम price pay करना चारे हैं जो provider है या जो seller है वो अगर उस पे agree नहीं कर रहा तो हम अपनी जो offer है उसमें increase कर लेते हैं जो provider है वो अपनी offer में जो demand है उसमें तोड़ी decrease कर लेता है और इसी तरह से कहीं न कहीं जाके मामला सुलच जाता है और जो buyer है और जो seller है वो दोनो agree होके जो मुतमीन हो जाते हैं एक खास amount पर जो के seller जो है उसको pay कर देता है buyer और जो भी resource उसको चाहिए वो require कर लेता है सेम इसी तरह से अगर यह suppose किया जाए कि cloud computing की जो resources हैं वो भी एक market place पे available है कई provider हो सकते हैं कि जो resources जो है offer कर सकें किसी भी user को at run time लेकिन user को यह privilege हो कि वो जो price है वो उस पे negotiate कर सके consumer का budget हो सकता है consumer के जो है कोई time का भी constraint हो सकता है consumer जो है यानि cost and time के constraint के अंडर अपनी जो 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 चीज वो afford कर सकता है उसमें वो बेहतर से बेहतर चीज जह है वो बेहतर से बेहतर और ज्यादा resources जह है वो gain करने की कोशिश करता है यह एक arm life का भी एक उसूल है और इसी तरह से इसी जो technique है या इसी concept को कुछ researcher ने cloud computing के resource scheduling पे भी apply किया है कि अगर एक user को resources require है तो वो multiple जो providers है उनसे वो एक ही time पे या एक है करके negotiate कर सकता है for resources और जहां पे उसको best price मिलेगी वो वहाँ पे जो है वो अपने जो jobs हैं या जो भी task है वहाँ पे उससे वो execute करवा लेगा उसी cloud provider से इस सिल्सले में कोई broker भी implement किया जा सकता है इसमें जो ब्रोकर जो है जो user है उसकी request और data और जो भी requirements है constraints है वो उनको get करें और उसके बाद जो user है उसी की हदायत पे उसी के budget के मताबिक आगे for example negotiate कर सके यह technique अपनी जगा पे अभी evolve हो रही है क्यूंकि इस तरह से cloud marketing markets भी उनको evolve होना है या अभी तक जो है यह homogeneous task के execution के लिए ही यह सारी techniques जो है वो use हुई है लेकिन अपनी जगा पे यह एक नई चीज है कि bargaining कर ली जाए अगर एक user को cost का constraint है तो अपनी जगा पे वो एक static constraint है वो अगर provider से runtime पे negotiate कर ले तो हो सकता है कि जो additional resources उसको नहीं मिले जो additional यानि मैं infrastructure provider की बात कर रहा हूँ कि जो service provider है वो negotiate कर ले या user है वो negotiate कर ले provider से और हो सकता है कि कुछ negotiation के बाद उसको वो resources मिल जाएं कि जैसे उसकी deadline मीट हो जाए so इस तरह का जो conceptual implementation है वो इस तरह की scheduling में यानि bargain based scheduling में किया जा सकता है और ये एक अभी तजरवाती मराहिल में है जो literature review है उसे हमें ऐसा लगता है